जादुई घास का घर। ये कहानी है प्रीतमपुर गांव की, जहां रमेश और उसका परिवार रहता था। रमेश बहुत गरीब था। वो दिन रात एक ही बात सोचता रहता था,
क्या मैं कभी अपने परिवार को दो वक्त की रोटी दे पाऊंगा? मेरी आमदनी तो इतनी कम है कि सही से गुजारा भी नहीं हो पाता। गरीबी के कारण मेरे बच्चे भी स्कूल नहीं जा पाते। ऊपर से हद से ज्यादा गर्मी, इसमें तो रहना बिल्कुल ही नामुमकिन सा हो गया है।
रमेश पूरा दिन इधर उधर गर्मी में काम के लिए घूमता रहता है। गर्मी के कारण उसे चक्कर आ रहे थे और वो बेहोश हो जाता है। तब कुछ लोग उसे उसके घर छोड़कर आते हैं। उसकी तबीयत बहुत खराब थी, इसी कारण वो काम नहीं कर पाता। उसे कोई काम न मिलने की वजह से अब उसके घर में खाने के भी लाले पड़ गए थे। तब उसकी बीवी उससे कहती है,
अजी आज तो घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है, मैं बच्चों को क्या खिलाऊंगी? ऊपर से इस गर्मी में तो रहना इतना मुश्किल हो रहा है। तुम परेशान मत हो, मैं बाहर जाकर कुछ खाने के लिए ढूंढ कर लाता हूँ। और रही गर्मी की, तो लोगों ने तो घरों में एसी लगाकर पेड़ काट कर सब खराब कर दिया है, इसीलिए इतनी गर्मी पड़ती है।
हाँ जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हो। अमीर ना सिर्फ अपनी सोचते हैं, हम गरीबों के बारे में नहीं, और वातावरण के बारे में तो ये लोग बिल्कुल भी नहीं सोचते। रमेश बाहर जाता है और थोड़ी देर में एक रेस्टोरेंट के बाहर बैठ जाता है ताकि कोई उसे बचा हुआ खाना दे दे। जब होटल बंद होने वाला होता है तब वहाँ एक लड़का आता है और सारा बचा हुआ खाना वो डस्टबिन में डालकर चला जाता है। रमेश की नजर उस खाने पर पड़ती है और रमेश खाना डस्टबिन से उठाकर अपने घर ले आता है।
देखो बच्चों, आज मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। आज मैं शाही पनीर और नान लाया हूँ।
अरे वाह पापा, आज तो खाना खाकर बहुत मजा आ जाएगा।
दोनों बच्चे बहुत खुश होते हैं और रमेश की बीवी उस पर बहुत दया वाली नजरों से देखती है और मुस्कुराती है, क्योंकि उसे पता था कि ये खाना कहाँ से आया है। एक दिन रमेश की बीवी रमेश से कहती है,
सुनो जी, अभी तो हमारे बच्चे छोटे हैं, मगर जब ये बड़े हो जाएंगे और हमसे सवाल पूछेंगे कि हमने इन्हें पढ़ाया लिखाया क्यों नहीं और बच्चों की तरह इन्हें स्कूल क्यों नहीं भेजा, तो हम क्या जवाब देंगे? तुम चिंता मत करो रेखा, हमारे बच्चे बहुत समझदार हैं और वो हमारी परिस्थितियों को भी समझेंगे।
लेकिन मैं चाहती थी कि मेरे बच्चे पढ़ लिख कर कामयाब हो जाएं और वो ये सब काम ना करें जो हमने किए हैं, और मैं नहीं चाहती कि आगे जीवन में उन्हें खाने की कभी भी कोई दिक्कत हो।
बात तो तुम्हारी सही है, मगर मैं क्या कर सकता हूँ? मजदूरी कोई मुझे देता नहीं है क्योंकि मेरा शरीर में इतनी जान नहीं है, और जितना मुझसे हो पाता है मैं कर लेता हूँ।
हाँ मैं जानती हूँ, चलो छोड़ो ये सब बातें, आप परेशान मत हो, मुझे ना अपनी माता रानी पर पूरा भरोसा है, वो कुछ ना कुछ तो जरूर करेंगी।
रेखा, तुम्हारा माता रानी पर भरोसा कभी नहीं टूटा, ना ही मनोबल कम हुआ है, पर तुम माता रानी के लिए इतना कुछ करती हो, हमारे खाने के लाले हैं, फिर भी तुम उनका भोग लगाना कभी नहीं भूलती और बदले में उन्होंने हमें कुछ भी नहीं दिया।
माता रानी पर विश्वास ही करना चाहिए, हमें बस अपनी कड़ी मेहनत करनी है, फल की चिंता नहीं करते क्योंकि वो देर सवेरे मिल ही जाता है। माता रानी को दोषी नहीं ठहराऊंगी मैं, शायद मेरी ही मेहनत में कोई कमी रह गई होगी जो हमारे ऐसे दिन चल रहे हैं।
तुम्हारी माता, तुम्हारी श्रद्धा तुम ही जानो। इतने बुरे दिन देखने के बाद भी तुम पता नहीं भगवान पर कैसे भरोसा कर लेती हो।
आप परेशान मत हो, चमत्कार तो कुछ ना कुछ कभी ना कभी होगा ही। इस बात का ना मुझे पूरा यकीन है, मेरी माता रानी एक दिन सब कुछ ठीक कर देगी। रमेश की बीवी माता रानी की बहुत बड़ी भक्त थी और वो माँ लक्ष्मी को बहुत ज्यादा मानती थी और उनकी पूजा करती थी। अब इतनी तेज गर्मी पड़ रही थी कि उनके छोटे से काले पन्नी वाले घर में रहना बहुत मुश्किल था। रमेश ने चार डंडे गाड़ कर चारों तरफ से पन्नी से ढककर अपना घर बनाया हुआ था और अब उसे उस घर में रहना बहुत मुश्किल हो रहा था। उसकी बीवी उससे बोलती है,
अजी, इतनी गर्मी में इस घर में रहना बहुत मुश्किल हो गया है। मैं अपना तो देख लूंगी, लेकिन मेरे बच्चे, उनकी तो पूरी कमर पर घमौरियां हो गई है और इतने घाव हो गए हैं कि पूछो मत। उनका गर्मी में बहुत बुरा हाल है। आप कुछ कीजिए ना। हाँ, तुम सही कह रही हो, बच्चों को तकलीफ हो रही है, पर मैं क्या करूं? हमारे पास पैसे भी नहीं हैं। कम पैसे में ऐसा किस चीज का घर बन सकता है जिससे इन्हें गर्मी ना लगे?
सुनिए, एक चीज है जिससे ना घर ठंडा रह सकता है। अगर हम जंगल के पास वाली नदी से पूस की झाड़ी लेकर आएं, उससे घास का घर बनाएं, तो क्या पता हम थोड़ा गर्मी से बच जाएंगे,
नहीं तो हम भुखमरी से कम और गर्मी से जल्द मर जाएंगे। ठीक है, मैं सुबह जंगल जाता हूँ और बहुत सारी घास इकट्ठा कर लेता हूँ।
रमेश सुबह जंगल जाता है और नदी किनारे पूस की झाड़ी इकट्ठा करने लगता है। तभी उस घास में से एक कीड़ा निकलकर रमेश को काट लेता है। रमेश उसे मारने ही वाला था कि तभी उसकी बीवी बोल उठती है,
अजी आप ये क्या कर रहे हो? हमें कभी किसी जीव जंतु की जान नहीं लेनी चाहिए, इन्हें भी जीने का अधिकार है। देखा, लगता है ये बेचारा भी गर्मी से परेशान है।
चलो हम इसे थोड़ा पानी पिला देते हैं। रमेश और उसकी बीवी उस कीड़े को पानी पिला देते हैं। कीड़े के काटने से रमेश को बहुत ज्यादा गहरा घाव हो जाता है। फिर घाव को देखकर रेखा बोलती है,
अजी ये क्या, आपका घाव तो बहुत बढ़ गया है, अब हम क्या करेंगे? हमारे पास तो डॉक्टर को दिखाने के पैसे भी नहीं है।
तभी उन्हें एक आवाज आती है,
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, मैंने तुम्हें काटा पर तुमने मुझे नहीं मारा और यहाँ तक कि मुझे पानी भी पिलाया।
अ, अरे ये कौन बोल रहा है?
वो दोनों इधर उधर देखते हैं, तब उसकी बीवी की नजर उस कीड़े पर पड़ती है। वो उसे देखकर बोलती है, सुनो जी, लगता है ना ये कीड़ा है ना जो जिसे हमने पानी पिलाया है, ये बोल सकता है।
अरे तुम कैसी बातें कर रही हो, भला कीड़ा कैसे बोल सकता है? रमेश तुम्हारी बीवी सही बोल रही है, मैं बोल सकता हूँ। बड़ा अतरंगी कीड़ा है, ये बोल भी सकता है। खैर चलो अब हटो, हमें इस घास से अपना घर बनाने दो।
रमेश उस कीड़े को साइड में कर देता है और वो दोनों फिर से अपने काम में लग जाते हैं और घास का घर बनाना शुरू कर देते हैं। कुछ घंटे बाद उनका घर तैयार हो जाता है।
अरे वाह, तुमने तो बहुत अच्छा घर बनाया है और तुमने मेरी जान भी तो बचाई है, इसका इनाम तो तुम्हें मिलेगा जरूर। अरे ये छोटा सा कीड़ा क्या क्या बात कर रहा है, ये हमें क्या इनाम देगा?
सुनो जी, मुझे लगता है ना ये कोई कीड़ा नहीं है, भगवान की कृपा या चमत्कार है, वरना ये बोल नहीं पाता।
मैं तुम्हारे इस घास के घर को जादुई घास का घर बनाता हूँ और ये वरदान देता हूँ कि ये तुम्हारा घर कभी भी खराब नहीं होगा और ना ही ये घास कभी सूखेगी और ये गर्मी में ठंडक देगा और सर्दी में गर्माहट बनाए रखेगा। साथ ही इस जादुई घास से तुम अगर किसी और का भी घर बनाओगे तो वो घर भी ऐसा ही ठंडा और गर्म रहेगा और साथ ही तुम्हारे सारे घाव भर जाएंगे। रेखा, क्या ये कीड़ा सच कह रहा है या ये हमारे साथ मजाक कर रहा है?
पता नहीं जी, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, आखिर ये क्या बोल रहा है। रमेश और उसकी बीवी जैसे ही अपने घर के अंदर जाकर देखते हैं, तभी वो महसूस करते हैं कि उनका घर इतना ज्यादा ठंडा था कि उन्हें बहुत ज्यादा सुकून और ठंडक मिल रही थी। साथ ही रमेश का घाव भी ठीक हो जाता है।
अरे ये तो वाकई सच हो गया है, घर तो इतना ज्यादा ठंडा हो रहा है कि हमारी गर्मी आराम से कट जाएगी।
<laughs> जी, मैंने कहा था ना ये चमत्कार है प्रभु का, ये कीड़ा ना भगवान के रूप में हमारे पास आया है। रमेश और उसकी बीवी दोनों जाकर जादुई कीड़े के आगे हाथ जोड़ लेते हैं। तब कीड़ा बोलता है,
रमेश, मैं भगवान का भेजा हुआ एक दूत हूँ और तुम्हारी और तुम्हारी बीवी की अच्छाई और कड़ी मेहनत को देखकर लगता है भगवान बहुत खुश हो गए, इसलिए उन्होंने मुझे भेजा है तुम्हारी मदद करने के लिए। साथ ही याद रखना, तुम्हारी ये घास कभी खत्म नहीं होगी।
मैंने कहा था ना आपको, भगवान चमत्कार जरूर करते हैं, चाहे धीरे करें या थोड़ा जल्दी कर दें, पर वो जरूर सच होता है जी, अच्छे कर्म करते रहने चाहिए, भगवान ना फल जरूर देते हैं। और फिर वो कीड़ा वहां से गायब हो जाता है। ये वरदान पाकर रमेश और उसकी बीवी बहुत ज्यादा खुश हो गए थे और अपनी जादुई घास के घर की घास से और गरीबों की कम पैसे में वो मदद करते हैं। और जो अमीर लोग अपने लिए जादुई घास का घर बनवाते, उससे रमेश को अच्छा पैसा मिलता। धीरे धीरे उनकी गरीबी खत्म हो जाती है और वो अपने बच्चों को भी अच्छे स्कूल में दाखिला दिलवा देते हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि केवल कड़ी मेहनत नहीं, बल्कि भगवान पर भरोसा होना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। ये कहानी पालमपुर गांव में रहने वाली सीमा की है, जिसने गन्ने के जूस की कंपनी खोल दी है और आज पूरा देश कोने-कोने में बैठकर गन्ने का जूस पी रहा है। सीमा ने ये कंपनी कैसे बनाई, इसे जानने के लिए आपको सात साल पीछे जाना पड़ेगा। मानसी अपनी माँ के साथ खेत में गई थी, जहां सीमा खेत में काम कर रही थी। सामने वाले खेत में जमींदार का आदमी रमिया खेत से एक मोटा सा लंबा गन्ना तोड़ता है और बड़े मजे से चूस चूस कर उसका रस पीने लगता है। अरे वाह, क्या मीठा गन्ना है। इधर मानसी अपने खेत से रमिया को अपनी ललचाई आंखों से देख रही थी। कितना मीठा गन्ना है, अगर अंकल मुझे थोड़ा सा दे देते तो मजा आ जाता। मानसी रमिया को देखते देखते जमींदार के खेत में पहुंच गई। अरे क्या रे लड़की, कैसे आंखें फाड़ फाड़ कर देख रही है, नजर लगाएगी क्या? नहीं नहीं अंकल जी, मेरी नजर नहीं लगती, वो मेरा गन्ना खाने का मन था, हमारे खेत में एक भी गन्ना नहीं है। अच्छा, गन्ना खिलाऊं तुझे? रमिया मानसी को गन्ने से मारता है और मानसी जमीन पर गिर जाती है। माँ! इतने में सीमा भी मानसी के रोने की आवाज सुनकर वहां आ जाती है। वो मानसी को उठाती है। क्या हुआ मेरी बेटी को? माँ, अंकल ने मुझे गन्ने से मारा। अरे उठा कर ले जा अपनी बेटी को, सेठ जी के खेत के गन्ने देख रही है। अगर आगे से इस खेत के आसपास भी दिखी ना तो देख लेना। हाँ। निहायती बदतमीज हो आप, इतने से बच्चे को सिर्फ आपने इसलिए मारा क्योंकि वो आपके गन्ने को देख रही थी। मैं आपकी शिकायत जमींदार से करूंगी। अरे हाँ हाँ, ऐसे बोल रही है जैसे जमींदार तुम्हारा मामा हो। चल भाग यहाँ से। और रमिया वहां से चला जाता है।
ये जमींदार के आदमी का तो दिमाग ही खराब है। देखो तो जरा सी बच्ची पर उसे बिल्कुल दया नहीं आई। और तुम यहाँ क्या करने आई थी? कितनी बार बोला है ना, यहाँ कोई किसी का सगा नहीं है। जो तुम्हें चाहिए मुझसे बोला करो। मानसी रोते हुए अपनी माँ से बोलती है, माँ, थोड़ा सा ही तो गन्ना मांगा था मैंने अंकल से। सीमा मानसी को गले लगा लेती है। तभी उसे उषा ताई का ध्यान आता है। चलो, तुम्हें गन्ना खाना है ना, तुम्हें गन्ना खिलाती हूँ। और सीमा मानसी के साथ उषा ताई के घर जाती है और उसे सारी बात बताती है। अरे, ये रमिया तो ऐसा ही कपटी है। तू जा बेटा, वो घर के पीछे नल के पास एक गन्ना उगा हुआ है, जा उसे बिटिया को तोड़ कर ला कर दे। सीमा जाती है और उस गन्ने को तोड़ती है और वो गन्ना जड़ समेत ही ज़मीन से निकल जाता है। अरे ताई, माफ़ करना, ये गन्ना तो जड़ समेत ज़मीन से निकल गया, अब यहाँ और कोई गन्ना नहीं उग पाएगा। अरे कोई बात नहीं बेटा, तू नीचे की जड़ के साथ थोड़ा गन्ना अपने खेत की ज़मीन में बो देना, ठीक है? सीमा गन्ना मानसी को देती है और अपने खेत में जाती है। तू यहीं बैठकर गन्ना खा, मैं जरा इसे ज़मीन में बोकर आती हूँ। और वो अपने खेत में गन्ने की जड़ वाला हिस्सा उगा देती है और बाकी बचा हुआ गन्ना वो मानसी को देती है और खुद हिस्सा खुद भी खाती है। अरे वाह, ताई का गन्ना तो बहुत मीठा है। गन्ना खाते ही सीमा का पेट बिल्कुल भर जाता है। बेटा, तू यहाँ बैठ, मैं जल्दी से ना खेत का काम करके आती हूँ। सीमा खेत में सारा काम बहुत ही कम समय में कर लेती है। उसके बाद वो दोनों घर जाते हैं। आज मानसी बहुत खुश थी क्योंकि आज उसने बहुत मीठा गन्ना जो खाया था। उसके बाद वो दोनों सो जाते हैं। अगली सुबह सीमा अपने खेत में जाती है। खेत को देखकर सीमा की आँखें फटी की फटी रह जाती हैं। सीमा के पूरे खेत में गन्ने की फ़सल लहरा रही थी। अरे ये क्या, एक गन्ने की जड़ से मेरा पूरा खेत गन्ने की फ़सल में भर गया। ये तो किसी जादू से कम नहीं है। गन्ने से भरा खेत देखकर सीमा बहुत खुश थी और उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। हम तो जादुई गन्ने हैं, अब तुम्हें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी सीमा।
अब मेरी बच्ची हर रोज गन्ने खा सकती है। वो गाँव में ही एक गन्ने की जूस की ठेली लगा लेती है। इतने अच्छे गन्ने देखकर लोग गन्ने का रस पीने वहाँ आते हैं। अरे वाह, कितने मीठे गन्ने हैं। ऐसे गन्ने का रस तो मैंने पहली बार पिया है। अरे वाह वाह, मज़ा आ गया। कितने हो गए बहन जी? जी, चालीस रुपए हो गए। वो आदमी उसे चालीस रुपए देता है और वहाँ से चला जाता है। फिर क्या था? देखते ही देखते सीमा की ठेली पर लोगों की भीड़ लग जाती है। बहुत से लोगों ने गन्ने का रस पिया और अब चारों तरफ़ सीमा के बनाए हुए गन्ने की रस की बातें हो रही थी। पहले ही दिन सीमा ने अच्छे पैसे कमा लिए थे। अगले दिन सीमा फिर से अपनी ठेली लगाती है और लोगों की लाइन वहाँ फिर से लग जाती है। इधर जमींदार वहाँ से गुजर रहा था। अरे पता नहीं क्या जादू है, इस रस को पीकर ना शरीर में एकदम से ताकत आ जाती है। अरे बिल्कुल सही भाई, बिल्कुल सही कहा तुमने। कल मैं अपने बाबूजी के लिए एक गिलास लेके गया था और ये रस पीकर वो एकदम ठीक हो गए थे। मैं तो आज फिर से उनके लिए ये गन्ने का रस लेने आया हूँ। ये सारी बातें जमींदार सुन लेता है और वो रमिया को बुलाता है।
ओ रमिया, सुना है आजकल गन्ने के रस का काम बहुत चल रहा है।
<laughs> जी सरकार, वो अपने गाँव में अशोक था ना, जिसकी दो साल पहले एक्सीडेंट में मौत हो गई थी, उसी की पत्नी ने वो गन्ने की जूस की ठेली लगाई है। सुनने में आया था कि उसकी सास ने भी उसे घर से निकाल दिया था, तो वो जो उषा ताई है ना, उसने अपनी थोड़ी सी ज़मीन उसे रहने और खेती करने के लिए दी है।
अरे अरे वो सब तो ठीक है, लेकिन गन्ने तो हमारे खेत में भी हैं, तो तू कल से गन्ने की रस की ठेली लगाएगा और सारा हिसाब किताब मुझे देगा।
<laughs> अरे मालिक, गन्ने की ठेली, लेकिन
लेकिन वेकिन कुछ नहीं, अभी जल्दी जा और कल की तैयारी कर।
रमिया मन ही मन में सीमा को गालियाँ देता है और वहाँ से छोटा सा मुँह बनाकर चला जाता है। अगली सुबह सुबह रमिया खेत से गन्ने तोड़ता है और सीमा की ठेली के एकदम सामने अपनी गन्ने की बड़ी सी ठेली लगाता है। सीमा की ठेली पर कुछ देर में ही लोग आना शुरू हो जाते हैं। रमिया ज़ोर ज़ोर से लोगों को बुलाता है। गन्ने का रस ठंडा ठंडा पियो और अपनी गर्मी दूर भगाओ। गन्ने का रस मात्र तीस रुपए में। सीमा की ठेली पर बहुत ज़्यादा भीड़ थी, इसलिए एक दो लोग रमिया की आवाज़ सुनकर उसके पास जाते हैं। जैसे ही वो उसका रस पीते हैं।
अरे अरे अरे, ये गन्ने का रस तो बिल्कुल भी मीठा नहीं है। ना भाई, ना, बिल्कुल अच्छा नहीं है तुम्हारा गन्ने का रस तो। और लोग वहाँ से वो गन्ने का रस छोड़कर सीमा के पास चले जाते हैं। ऐसे ही सुबह से शाम हो जाती है। सीमा की ठेली पर सारे गन्ने अब खत्म हो गए थे और उसने शाम तक अच्छे पैसे भी कमा लिए थे, लेकिन रमिया के सारे के सारे गन्ने ऐसे ही पड़े थे। रमिया जमींदार के पास जाता है।
आ गए तुम, और फिर कितना मुनाफा करके आए हो पहले दिन?
रमिया जमींदार को तीन रुपए निकाल कर देता है। मालिक, हमारे ठेले से तो किसी ने भी गन्ने का रस नहीं पिया। लोग कह रहे थे कि सीमा के खेत के गन्ने का रस बहुत ही मीठा है।
मिठास उसके गन्ने में नहीं बल्कि उसके बनाने में है। तुमने ही सही से नहीं बनाया होगा, कामचोर कहीं के।
जमींदार रमिया को बहुत बुरा भला बोलता है और उसे काम से निकाल देता है।
कल से तुम मुझे यहाँ दिखाई नहीं देने चाहिए।
रमिया को इतनी अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं होती और वो गुस्से से घर चला जाता है। जैसे ही रात होती है तो रमिया मिट्टी के तेल को लेकर खेत के किनारे किनारे गिराता है और फिर माचिस की तीली लगाकर सीमा के खेत में आग लगा देता है और खुद अपने घर आ जाता है। <laughs> अब तो आराम से सोऊँगा। देखता हूँ कल ये सीमा कैसे गन्ने का रस बेचती है। अगली सुबह सुबह जमींदार पूरे गाँव वालों और पुलिस के साथ रमिया के घर पहुँच जाता है। जमींदार की आवाज़ सुनकर रमिया घर से बाहर आता है।
इंस्पेक्टर साहब, यही है रमिया। इसी ने मेरे खेत में आग लगाई है, क्योंकि मैंने इसे कल काम से निकाल दिया था।
अरे अरे क्या मालिक, खेत में आग, वो भी आपके? नहीं नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। इंस्पेक्टर रमिया के पास जाता है तो उसके कपड़ों से अभी भी मिट्टी के तेल की खुशबू आ रही थी। इंस्पेक्टर घर के अंदर जाकर देखते हैं तो उन्हें वहाँ तेल के और भी केन मिलते हैं। रमिया बहुत डर जाता है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि जमींदार के खेत में आग कैसे लग गई। उसने तो सीमा के खेत में आग लगाई थी। अरे जमींदार साहब, मुझे माफ़ कर दो। मैंने तो सीमा के खेत में आग लगाई थी। मुझे नहीं पता था कि आपका भी खेत जल जाएगा।
सीमा के खेत में आग नहीं, तुमने जमींदार के खेत में आग लगाई है। और अच्छा हुआ आग उसी खेत में रही और किसी का नुकसान नहीं हुआ।
रमिया को पुलिस पकड़कर ले जाती है और उसे पाँच साल की सजा और बीस हज़ार रुपए का जुर्माना भी करती है। इधर सीमा के खेत में अभी भी गन्ने की फ़सल लहरा रही थी। जादुई गन्ने ने रमिया को खूब मज़ा चखाया था और सीमा ने खूब मेहनत करके ठेली पर गन्ने का रस बेचा और अच्छे पैसे जमा कर लिए। अब उसने अपने साथ कुछ और लोगों को भी काम पर रख लिया था। अगर मैं यही गन्ने पूरे गाँव वालों को दूँ तो सबके खेतों में जादुई गन्ने पैदा हो जाएँगे और हम अपने गाँव के गन्ने का जूस पूरे देश को पिला पाएँगे। बस एक सोच, फिर क्या था? सीमा ने अपने खेत के बीज सभी गाँव वालों को दिए और जिससे पूरे गाँव में अच्छी किस्म के गन्ने उग गए। सीमा ने किसानों को उसका सही दाम दिया और कंपनी में गन्ने का जूस बनाया। सीमा की समझदारी और जादुई गन्ने से पूरे गाँव का भला हुआ और गन्ने की जूस की कंपनी ने खूब मुनाफा कमाया। तो देखा आपने, अपनी मेहनत और अच्छी सोच से सबका अच्छा होता है। और अब जादुई गन्ने का रस पालमपुर गाँव ही नहीं, बल्कि पूरा देश पी रहा था।